Welcome back to English Guru. प्यारे बच्चों, कल हमने क्लास सिक्स का chapter five a different kind of school शुरू किया था और उसे हमने आधा पढ़ा था, जिसमें हमें ये बताया गया था कि मिस बीम का एक अलग तरह का स्कूल है, जिसमें बच्चों को सिर्फ किताबी ज्ञान नहीं दिया जाता, बल्कि जीवन जीने की कला सिखाई जाती है कि दूसरों के प्रति दयालुता कैसे दिखानी है, जिम्मेदार नागरिक कैसे बनना है। और उसमें हमें ये भी बताया गया था कि प्रत्येक सत्र में बच्चों को एक ब्लाइंड डे, एक लेम डे, एक डेफ डे, एक इंजर्ड डे और एक डम डे से गुजरना पड़ता है। उन्हें ये सारे रोल निभाने पड़ते हैं ताकि वो दूसरों की पीड़ा को स्वयं महसूस कर सकें। आगे हम शुरू करेंगे इसमें पैसेज नंबर इलेवेंथ और इसमें हम स्टार्ट करेंगे। The blind day is of course really the worst, but some of the children tell me that the dumb day is the most difficult. Blind day वास्तव में निसंदेह, ऑफ कोर्स होता है निसंदेह, जिसमें कोई शक ना हो। Of course really the worst, worst है बेटा बहुत बुरा, जिससे बुरा कुछ नहीं हो सकता। तो बच्चों का कहना है कि जो ब्लाइंड डे है वो निसंदेह सबसे बुरा दिन होता है। But some of the children tell me that the dumb day is the most difficult. पर कुछ कुछ बच्चों ने मुझे ये भी बता बताया है या कुछ बच्चे हमें ये भी बताते हैं कि डम डे जो है वो सबसे कठिन दिन होता है। We can not bandage the children's mouths mouths so they really have to exercise their will power. हम क्योंकि बच्चों के मुंह पर पट्टी नहीं लगा सकते, इसलिए वास्तव में उन्हें अपनी संकल्प शक्ति या उन्हें अपने विल पावर यानी कि आत्मसंयम का उस दिन प्रयोग करना होता है। मतलब उन्हें खुद को चुप रखना होता है, क्योंकि उनके मुंह पर पट्टी तो नहीं बांध सकते। जैसे आंखों पर बांध दी तो मुंह को मुंह तो उनको खुद ही अपने काबू में रखना पड़ेगा कि वो कुछ बोले ना। Come into the garden and see for yourself how the children feel about it. तो आप मेरे साथ बाग में चलिए और देखिए अपने आप कि बच्चे इस विषय में कैसा महसूस करते हैं। Miss Beam led me to one of the bandaged girl. Miss Beam मुझे एक आंखों पर पट, बंधी पट्टी बंधी हुई एक लड़की के पास ले गई। Here is a gentleman come to talk to you, said Miss Beam and left us. तो मिस बीम ने उस लड़की से मेरा परिचय करवाया और कहा कि यहाँ एक व्यक्ति, एक भद्र पुरुष जेंटलमैन तुमसे बात करने आए हैं। ये कहकर मिस बीम हमें वहाँ छोड़कर वहाँ से चली गई।
Don't you ever peep I asked the girl तो फिर मैंने लड़की से पूछा, क्या तुम कभी झाँक कर नहीं देखती? यानी झाँक, उस पट्टी के अंदर से देखने की कोशिश नहीं करती हो? ओ नो she exclaimed उसने कहा, नहीं नहीं, ऐसा नहीं करती हूँ मैं। That would be cheating ऐसा करना तो धोखा देना होगा। But I had no idea it was so awful to be blind परंतु मैंने ऐसा नहीं सोचा था कि अंधा होना इतना भयानक होगा। बच्चों, ये बात कौन बोल रहा है? ये वो लड़की बोल रही है जिसकी आँखों पर पट्टी बंधी है और जिसके पास मिस बीम राइटर को छोड़कर गई है। You can't see a thing तुम कोई भी चीज़ को आप देख नहीं सकते हो। You feel you are going to be hit by something every moment हर क्षण आपको यही डर लगा रहता है कि आप किसी चीज़ से टकरा जाओगे। It is such a relief just to sit down तो अगर आप सिर्फ बैठे रहें तो बहुत ही आराम मिलता है, उसमें चोट लगने का डर ख़त्म हो जाता है, ये उस लड़की ने राइटर को बताया। Are your helpers kind to you I asked मैंने पूछा, क्या तुम्हारे सहायक तुम्हारे प्रति दयालु होते हैं? Fairly but they are not as careful as I shall be when it is my turn कि कहती है कि काफ़ी हद तक वो होते हैं, पर वो इतने सावधान नहीं हैं जितनी कि मैं अपनी बारी आने पर होंगी। उसका कहने का मतलब ये है कि जब उसे एक हेल्पर की तरह ड्यूटी मिलेगी तो वो उन बच्चों से अच्छा परफॉर्म करेगी जो अभी उसके साथ हेल्पर की तरह काम कर रहे हैं। Those that have been blind already are the best helpers जो पहले अंधे की भूमिका निभा चुके हैं, वे सबसे अच्छे सहायक होते हैं। It's perfectly ghastly not to see I wish you try मतलब ना देख पाना बहुत ही भयानक होता है। घासली मीन्स बहुत ही टेरिबल बहुत ही कष्टदायी होता है। I wish you you would try काश कि आप भी प्रयास करते। Shall I lead you anywhere I asked I means writer writer ने पूछा, क्या मैं तुम्हें कहीं और ले चलूँ? ओ यस she said जब मैंने उसे कहा कि क्या मैं तुम्हें कहीं ले चलूँ तो उसने कहा हाँ ओ हाँ ले चलिए। Let's go for a little walk चलिए थोड़ा हम घूम लेते हैं। Only you must tell me about things आपको केवल मुझे चीज़ों के बारे में बताना है।
I shall be so glad when today is over. जब आज का दिन समाप्त हो जाएगा तो मुझे बहुत खुशी होगी। The other bad boy days can't be half as bad as this. अन्य बुरे दिन इससे आधे भी बुरे नहीं होते, यानी कि ब्लाइंड होने वाला दिन जो है वो सबसे ज़्यादा वर्स्ट, सबसे ज़्यादा बुरा दिन उन, उस लड़की को लगता है। Having a leg tied up and hopping about on a crutch is almost fun I guess. तो कहते हैं मेरे विचार में एक टांग को बांध कर रखना और फिर बैसाखी के सहारे उछलना, तो इसमें तो बहुत ही मज़ा आता होगा। Having an arm tied up is a bit more troublesome, uh, troublesome because you can't eat without help and things like that. और एक बाजू को बांध कर रखना शायद वो भी थोड़ा कष्टदायक है, क्योंकि आप बिना सहायता के कुछ खा भी नहीं सकते और ऐसे ही और बहुत कुछ ऐसा है जो आप नहीं कर सकते। I don't think I will mind being deaf for a day, at least not much. मेरे विचार में एक दिन के लिए बहरा बनने में मुझे कोई ज़्यादा मतलब परवाह नहीं है, परंतु but being blind is so frightening, पर अंधा होना तो बहुत ही भयानक है। फ्राइटनिंग मीन्स जो आपको बहुत ही डरा दे। फ्राइटनिंग ये आप अपना कॉपी में नोट करेंगे बेटा, फ्राइटनिंग का स्पेलिंग और इसका मीनिंग। फ्राइटनिंग मीन्स जो बहुत डरावना हो, बहुत भयानक हो। My head aches all the time just from worrying that I will get hurt. मेरे सिर में यही सोच सोच कर दर्द लगी रहती है कि मैं कहीं इसी चिंता में मेरे कि मुझे चोट लग जाएगी, हर समय मेरे सिर में दर्द होता रहता है। वेयर आर वी नाउ? अब वो लड़की पूछती है कि अब हम कहाँ पहुँचे हैं, अभी हम कहाँ पर हैं। In the playground I said, तो मैंने कहा कि हम खेल के मैदान में हैं। We are walking towards the house, हम घर की ओर जा रहे हैं। देखिए ये फ़ोटो में आपको दिख जाएगा, ये राइटर हैं और ये साथ में लड़की जिसकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है, right. Miss Beam is walking up and down the garden with a tall girl. Miss Beam जो हैं वो गार्डन में एक लंबी सी लड़की के साथ ऊपर नीचे या आगे पीछे ऐसे टहल रही हैं। What is the girl wearing, my little friend asked. मेरी छोटी दोस्त ने मुझसे पूछा कि वो लड़की ने क्या पहना हुआ है जो मिस बीम के साथ घूम रही है। A blue cotton skirt and a pink blouse. तो मैंने उसे बताया कि उस लड़की ने नीले रंग की कॉटन की स्कर्ट पहनी हुई है और पिंक कलर का उसका टॉप या ब्लाउज़ है।
I think it's Millie. तो उस लड़की ने कहा मैं, मुझे लगता है कि वो मिली है, मेरे विचार में यह मिली है। मिली उस लड़की का नाम है जो मिस बीम के साथ बाग में घूम रही है। What colour is her hair? फिर उसने मुझसे पूछा कि उसके बालों का रंग क्या है। वेरी लाइट I said. मैंने कहा बहुत हल्का। यस that's मिली। हाँ, उसने कहा ये मिली ही है। She is the head girl. वो हमारे school की हेड गर्ल है। There is an old man tying up roses I said. फिर मैंने कहा कि एक बूढ़ा व्यक्ति गुलाब के फूलों को बांध रहा है। यस that's Peter. तो लड़की बोली कि हाँ वो पीटर हैं। He is the gardener. वह इस बाग का माली है। He is hundreds of years old. उसकी आयु बहुत अधिक है, यानी कि सौ साल जितनी उनकी उम्र है। And here comes a girl with curly red hair. She is a she is on crutches. फिर राइटर ने कहा कि एक और लड़की आ रही है जिसके घुंघराले और लाल रंग के जिसके बाल हैं। She is on crutches. वो बैसाखियों पर चल रही है। That's Anita she said. उसने कहा कि वो अनीता है। देखो बच्चों, उस लड़की की मतलब आंखों पर पट्टी बंधी हुई है, पर फिर भी उसे अपने school के सारे बच्चों के बारे में कितने अच्छे से सारा उसको नॉलेज है कि ये मिली होगी, ये अनीता है, ये पीटर है।